आज की रेश्पी एकदम खास है बजार में इतनी महंगी मिठाई मिलने वाली आज हम बनाएंगे घर पे वो भी कम समय में और कम समान से तो नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब उमेद करते हैं आप सब अच्छे होंगे खूस होंगे तो रक्षा बंधन का पर्व आ गया है दोस्तों आप अपने भाईयों के लिए अच्छे अच्छी मिठाई बनाने के लिए जरूर सोचे होंगे तो आप यह मिठाई जरूर ट्राई कर सकते हैं बहुत आसानी से घर पे बनके तयार हो जाता है और बहुत कम समय में और बहुत कम समान से और एकदम सही तरीके से आप बनाएंगे दोस्तों यह रैस पी बनाने के लिए दोस्तों आप पूरा वेडियो एंड तक देखिएगा और दिहान से देखिएगा तो चलिए सुरू करते हैं तो हमने ले लिया है एक पैन आप कडाई पैन कुछ भी ले सकते हैं और यहां पर हमने एक ग्लास दूद लिया है और हमने यहां पर दो चमबच मलाई लिया है तो हमने दूद को मलाई के साथ ही ले लिया है अब यहां पर हमने ख्लेम आन कर दिया है तो यह जो मलाई है चलाते रहें तो बहुत जल्दी ये भूल जाएगा जब मारा दूद उबल जाएगा तब इसमें हम डालेंगे पनीर यहां पर हमने पैकिट वाला पनीर लिया है 200 ग्राम पनीर है दोस्तों तो पनीर एक बार आप जब पैकिट खोलेंगे एक बार इसको दोलेंगे इसके कुड़ा साब भारी कर सकते हैं यहां तो से इसके मैस कर सकते हैं जैसे आप कर पाएं तो पर यहां पर हमने आप तूद्ध उबल गया इसमें पनीर डाल दिया है अभी इसको बराबर चलाते रहेंगे बहुत जल्दी हो जाएगा ज्यादा समय नहीं लगता है और जो अब इसमें हम डाल लेते हैं थोड़ा सक घी डालने से स्वाथ थोड़ा और बढ़ जाएगा और जब हम इसको जमाएंगे बर्फी तो हमारे जमने में भी मतद करेगा तो देखिए यहां पर हमने दो चमत घी लिया है चोटे चमत से तो घी को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें अब घी हमारा मिल गया इसमें हम डालते हैं चीनी तो चीनी हम इसमें बहुत ज्यादा मीठा नहीं करेंगे क्योंकि जब कलक अंद बर्फी बनाते हैं तो होगा हमने अंदाज से लिया है इत्ना चीनी हम इसमें डाल रहे हैं करते हैं यदि आप मीठा पसंद करते हैं तो तो बढ़ने दे चीनी घूलने के बाद तो पतला हो जाएगा क्योंकि चीनी अपना पानी छोड़ेगा फ्रेम हमने लो टू मीडियम रखा है अभी तो देखिए अब धिरे धिरे पतला होने लगा क्योंकि चीनी अपना पानी छोड़ रहा है तब यहाँ पर ड्राइफूट डालते हैं यहाँ पर दो अंजीर को हमने थो के छोटे टुकड़ों में कट करके ले लिया है अब करें आठ से दस बदाम है इसको हमने बारीक कट करके लिए है और ड्राइफूट आप अपने पसंसके टालना चाहते हैं यहाँ पर डाल सकते हैं अब यहाँ पर हम डाल रहे हैं तो हम करईक दो चंबच यहाँ पर मिल्क पौडर डाल रहे हैं यदि आपके पास है तो डालिएगा नहीं तो आप इसकिप कर देजिएगा अब यहां पे हम नारियल का बुरादा जो कद्दुकस की ओवर नारियल आता है पैकिट का हम वो टाल रहे हैं आप सुखा नारियल अगर ड़ डालना चाहते हैं तो आप कद्दुकस करके घर में जो बगएर भी बना सकते हैं तो बस अच्छे से हमने इसमें मिक्स कर लिया है बढ़ीये से तो दोस्तों क्या है कि बहुत जादा इसको अभी गयस कप्ले विकदम धीमा हमने कर लिया है अब यहां पे हमने फाली में बटर पेपर रख दिया है उसके पर हमने थोड़ा सगी तो इनको अच्छी से मिक्स कर देंगे आपस में गैस का फ्रेम हमने एकदम धीमा रखा है दोस्तों बिल्कुल आपका ओवर कुप नहीं होना चाहिए नहीं तो इकदम सूफ जाएगा अब यहां डाले आधा चुटकी नमक आधा चुटकी से भी कम कह सकते हैं इसमें डाले है क्योंकि थोड़ा मीठ है कि बैलेंस अच्छा हो जाता है तो अच्छे से मिक्स कर देंगे बस यह हमारा आप जमाने के लिए तयार है तो जो हमने बटर पेपर पे घी लगा के रखा है अब उसमें गिरा लेते हैं यदि आपके पास बटर पेपर नहीं तो आप थाली में घ क्योंकि थोड़ा जब बर्फी का पीस मोटा रहता तभी अच्छा लगता देखने में पूरी थाली में फैला रहेगा तो पतला पीस रहेगा इसलिए हम चारो तरफ से इसको थोड़ा थोड़ा कर दिया है तो दोस्ते इसको पूरी तरह तीन से चार घंटे लगेंगे पारिक कटव वपिस्ता थोड़ा सा सजा देते हैं देखने में बहुत अच्छा लगता है तब इसको हम रख देते हैं दो-तीन घंटा के लिए अच्छे से हमारा जब ठंडा हो जाएगा तब इसको हम फ्रीज में रख देंगे एक दो गंटा के लिए इसके बाद फिर मिलत है तो चलिए हम इसके पीस अलकल लेते हैं जो ध्यान से कटिएगा क्योंकि इसमें ड्राइफूट डाला बहुत बारिक नहीं डाला है तो इस आपका बिखर सकता है और पनीर है थोड़े दाने दाने हैं इसमें ताने थोड़े मुटे-मूटे ही है क्योंकि हमने मिक्सी में अगर आपको दाने बारिक चाहिए तो आप इसको मिक्सी में पीच लें दूद के साथ ही फिर आप इसको गैस पर कड़ाएं तो देखिए कितना अच्छा से जम गया आपको हमारे काटने के हिसाब से पता चल रहा होगा कि बहुत अच्छा हमारा बर्फीस सेट हुआ है हम दिख रहे हैं और बहुत अच्छा बर्फी बनके तयार हुआ है आप तोड़ के दिखाते हैं बहुत सौप्ट है और बहुत जूसी है ड्राइड नहीं हुआ ज्यादा है यह आप थोड़ा सा देर में इसको निकालते तो थोड़ा सा ड्राइड रहाता लेकिन अभी कमेंट भी कर दिया करें आपको कैसा लगता हमारा वीडियो क्योंकि आपके कमेंट से हमें बहुत रुसाहान मिलता है और आप एक बार जुरू ट्राइब करिएगा रक्षा बंदन के आउसर पर आप यह सुरूर जूरू बनाएं तो दोस्तों आपने यदि हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब किये तो बहुत बहुत धनवाथ यदि अपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब कर लीजिए और बेलाक एंगों कोई दबा लीजिए फिर मिलते हैं किसी और सब्सक्राइब के साथ जैहिन दोस्तों